हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ctet paper 2 के लिए maths के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन है January 2012 और मई 2012 के सीटेट एग्जाम में पूछे गए थे। तो ये स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, हमें बताना है कि ये किसके इक्वल आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमें दे रखा है यहाँ पर फोर माइनस ब्रैकेट में टू माइनस नाइन की पावर ज़ीरो प्लस थ्री का square divided by one plus three. ठीक है, तो देखिए हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है कि अगर ए की पावर ज़ीरो है तो उसका आंसर जो है हमेशा वन आता है। ठीक है, तो देखिए ये जो ब्रैकेट है यहाँ पर सॉल्व करके माइनस सेवन आएगा। ठीक है, तो माइनस सेवन की पावर ज़ीरो तो हमारा वन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा फोर माइनस वन प्लस ये हो जाएगा हमारा थ्री का square divided by one plus three. अब यहाँ पर अगर हम बोर्ड मास अप्लाई करें, ठीक है, तो सबसे पहले डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास फोर माइनस वन थ्री लिख देते हैं, प्लस नाइन को अगर वन से डिवाइड करेंगे तो नाइन ही आएगा और प्लस का थ्री, तो ये कितना हो जाएगा तीन और नौ बारह और तीन पंद्रह, तो फिफ्टीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the fraction is least, निम्न में से कौन सी भिन्न सबसे छोटी है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है January 2012 के सीटेट एग्जाम में पूछा गया था। तो यहाँ पर देखिए जो फ्रैक्शन दे रखे हैं चौबीस बटे पच्चीस, दस बटे ग्यारह, निन्यानवे बटे सौ और अड़सठ बटे में उनहत्तर। तो देखिए इनके बीच में जो गैप है, ऊपर वाले नंबर और नीचे वाले नंबर के बीच में गैप जो है वो वन का है। ठीक है, ग्यारह में से दस गए तो एक, निन्यानवे और सौ का डिफरेंस भी वन आ रहा है और अड़सठ और उनहत्तर का भी वन आ रहा है। ठीक है, तो इस केस में अगर डिफरेंस सेम हो, ठीक है, तो जो सबसे छोटा नंबर होगा वो होगा जो सबसे यहाँ पर सबसे छोटे नंबर दे रखे हैं दस और ग्यारह, तो ये हमारा लीस्ट नंबर होगा। ठीक है, और अगर बोला जाता सबसे बड़ा फ्रैक्शन तो सबसे बड़ा का जो डिफरेंस है निन्यानवे और सौ, ये सबसे बड़ा होता। ठीक है, तो यहाँ पर तो सबसे छोटा पूछा है तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला जो क्वेश्चन है the mean of median, mode and range. ठीक है, हमें इन तीनों का मीन बताना है क्या होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको बढ़ते क्रम में लिख लेते हैं असेंडिंग ऑर्डर में। तो सिक्स दो बार है, उसके बाद सिक्स के बाद हमारे पास एट हमारे पास दो बार हो गया। ठीक है, उसके बाद नाइन भी हमारे पास क्या है, तीन बार है, तो नौ हमने यहाँ पर तीन बार लिख दिया और फिर उसके बाद चौदह। ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पर भी आठ थे, यह भी आठ है। तो रेंज क्या होता है, रेंज होता है सबसे बड़े नंबर और सबसे छोटे नंबर का डिफरेंस। तो चौदह सबसे बड़ा है और सबसे छोटा छः है, तो इनका डिफरेंस आ गया हमारे पास आठ, रेंज ये हो गया। मॉड क्या होता है, मॉड होता है वो नंबर जो सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, तो नौ जो है तीन बार है, तो नौ हमारा मॉड हो गया। उसके बाद आता है मीडियन। मीडियन होता है वो नंबर जो बीच में है। अब देखिए यहाँ पर टोटल जो है आठ नंबर हैं, तो यहाँ पर दो बीच में आ रहे हैं, ये दोनों बीच में आ रहे हैं क्योंकि तीन नंबर यहाँ पर भी हैं और तीन यहाँ पर भी हैं। जब दो आते हैं तो कैसे निकालेंगे मीडियन, दोनों को ऐड कर देंगे और दो से डिवाइड कर देंगे, तो सत्रह बटे दो कैंसिल किया तो एट पॉइंट फाइव ये आ गया। अब हमें बोला क्या है, हमें बोला गया है कि मीन बताना है हमें इनका, ठीक है। तो अब हम मीन निकाल लेते हैं। मीन के लिए हम क्या करेंगे, तीनों को जोड़ देते हैं, eight plus nine plus eight point five ये हो गया। अब इनको जोड़ेंगे तो कितना होगा, आठ और नौ सत्रह, सत्रह प्लस एट पॉइंट फाइव, सत्रह और आठ होता है हमारे पास पच्चीस, पच्चीस पॉइंट पाँच बटे में तीन। अब तीन से काटेंगे, तीन अट्ठे चौबीस और एक गया तीन पंजे पंद्रह, तो एट पॉइंट फाइव जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, यहाँ पर बोला गया है if a equal to three by four divided by five by six और बी हमें ये दे रखा है, सी और डी दे रखा है, तो हमें बताना है कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है या बराबर है, ठीक है। ऑप्शन ए में बोला है ए और बी बराबर है, सेकंड में बोला है ए और सी, थर्ड में है ए और डी, या फिर सारी इक्वल है। तो पहले अगर पहले वाले को सॉल्व करें, ए वाले को थ्री बाय फोर डिवाइड है तो ये इंटू हो जाएगा और छः ऊपर पाँच नीचे, ठीक है। दो से कैंसिल करा तो ये अगर तीन तीन नौ बटे दस आ गया। बी वाले का निकालते हैं तो three divided by four divide five divide six, ठीक है। तो पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा पाँच चार बटे पाँच, फिर डिवाइडेड बाय सिक्स है, ठीक है। तो ये हो जाएगा three divide four by five into ये हो जाएगा वन बाय सिक्स, ये हो गया। अब इसको और थोड़ा सॉल्व करेंगे, थ्री डिवाइड चार बटे तीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री इंटू थर्टी ऊपर और फोर नीचे, ठीक है। दो से कैंसिल करा पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस बटे दो आ रहा है इसका आंसर, ठीक है। अब सी निकाल लेते हैं, सी का भी ऐसे करेंगे तो यहाँ पर देखिए three divide four divide five bracket divide six, तो पहले हम यहाँ सॉल्व करेंगे, थ्री डिवाइड चार बटे पाँच हो गया, ठीक है। और इसको करेंगे तो three into five by four divide six, और ये हो जाएगा हमारा कितना पंद्रह बटे चार इंटू एक बटे छः, तीन से काटा तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः, तो पाँच बटे आठ इसका आंसर आ रहा है। अब डी वाले करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा three Divide four into five by six, ठीक है। तो ये दो से कैंसिल करा, ये तीन हो गया, three divide ten by three हो गया, तो थ्री इंटू तीन ऊपर और दस नीचे, तो नौ बट्टे दस आ रहा है, ठीक है। डी का भी इतना ही आ रहा है और ए का भी इतना ही आ रहा है, तो ए और डी वाला इसका इक्वल होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हमें बोला है कि इसका एक फैक्टर इनमें से क्या होगा, ठीक है। हमें दे रखा है x square minus z square plus y square minus two x y, ये दे रखा है, ठीक है। अब देखिए टू के साथ एक्स और वाई है, हम क्या करेंगे, एक्स वाई वाली टर्म को एक साथ लिख लेते हैं, x square plus y square minus two x y, और जेड वाली टर्म हमने लास्ट में लिख दी। तो देखिए इनको अगर हम कंबाइन करके लिखें तो लिख सकते हैं एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं माइनस जेड स्क्वायर। अब हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है a square minus b square की, ए प्लस बी और ए माइनस बी करके, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं x minus y plus z और x minus y minus z. तो देखिए ऑप्शन में इनमें से कौन सा करेक्ट है, तो देखिए x minus y plus z यहाँ पर ये आ रहा है, तो ये यहाँ पर ये इसका एक फैक्टर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, हमें ये नंबर दे रखा है ज़ीरो पॉइंट एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ ज़ीरो दे रखे हैं, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, वन टू थ्री। अगर इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखें तो हमारा आंसर क्या आएगा, तो देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होता है, एक डिजिट के बाद पॉइंट लगता है, ठीक है। जैसे कोई भी नंबर है वन पॉइंट टू थ्री, इस तरीके से आना चाहिए आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें डायरेक्टली तो हमारे पास एक ही है थर्ड वाला, ठीक है। आपको ये याद रखना है जो भी हमें क्वेश्चन में हम नंबर दे रखा है, जैसे वन टू थ्री दे रखा है, ठीक है, वन ट्वेंटी थ्री, तो जो आंसर आएगा स्टैंडर्ड फॉर्म में वो वन के बाद ही पॉइंट लगेगा, वन पॉइंट टू थ्री करके आएगा। अब देखिए यहाँ पर वन पॉइंट टू थ्री हो गया इंटू, अब टेन की पावर कितनी होनी चाहिए, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, और यहाँ एक के बाद लगा दस, पॉइंट के बाद है तो टेन की पावर माइनस टेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हमें दो नंबर के प्राइम फैक्टर दे रखे हैं, ए के प्राइम फैक्टर ये है और बी के प्राइम फैक्टर ए ये है। हमें एलसीएम बताना है ए और बी का क्या होगा, एलसीएम बताना है हमें ए और बी का। तो देखिए ए को हम लिख सकते हैं टू की पावर एक दो तीन चार, ठीक है, थ्री की पावर वन और फाइव की पावर वन। बी को लिख सकते हैं टू की पावर टू, थ्री की पावर टू और फाइव की पावर टू। अब एलसीएम के केस में हम क्या करते हैं, जो भी प्राइम नंबर है दो है तो इनमें सबसे हाईएस्ट पावर कौन सी दे रखी है, दो की पावर चार, तो ये ले लिया। तीन वाले में हाईएस्ट पावर दो, तीन की पावर दो है और पाँच वाले में पाँच की पावर दो है, तो ये हमारा इसका एलसीएम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो है हमारा सेकंड इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं।
अगला है circumference of the base of a right circular cylinder is 44 centimetre and its height is 15 centimetre, the volume in centimetre cube of the cylinder is. ठीक है, एक किसी लंबवर्ती बेलन के आधार की परिधि जो है वो चवालीस सेंटीमीटर है। अब देखिए सिलेंडर हमारा इस तरीके से होता है, ठीक है। अब बेस जो हमारा है सर्कुलर होता है, ठीक है, सर्कुलर होता है, इसका जो सरकमफ्रेंस है वो चवालीस दे रखा है बेस का, और बेस का सरकमफ्रेंस होता है टू पाई आर जो कि चवालीस दे दिया, ठीक है। इसकी ऊंचाई जो है पंद्रह सेंटीमीटर है, तो इसका वॉल्यूम बताना है क्या होता है। तो सबसे पहले रेडियस निकालना पड़ेगा, तो टू पाई आर चवालीस है, तो two into twenty two by seven into R बराबर चवालीस, तो ये हो जाएगा हमारा चवालीस बटे सात गुना आर बराबर चवालीस, तो ये आर आएगा चवालीस गुना सात बटे चवालीस, चवालीस से चवालीस कैंसिल, तो आर की वैल्यू आ गई सात सेंटीमीटर, ठीक है, आर की वैल्यू आ गई। अब हमारे पास आर भी है और हाइट भी है, तो वॉल्यूम जो होता है इसका वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो बाईस बट्टे सात, रेडियस हमारा है सात, तो सात गुना सात और एच हमारा है पंद्रह, कैंसिल कर देंगे इसको। तो अभी इसको गुना करते हैं, बाईस गुना सात हो गया हमारा, सात दूनी चौदह, एक पंद्रह, one fifty four into fifteen, तो वन फिफ्टी फोर को फिफ्टीन से करेंगे बीस, पच्चीस, सत्ताईस, सात, चार, पाँच, एक, ज़ीरो, वन, थ्री, टू, दो हज़ार तीन सौ दस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास। अब यहाँ पर एक फिगर दे रखी है, ठीक है, हमें बोला है दूसरा, तीसरा और चौथा एंगल टू थ्री फोर जो है इक्वल है, ठीक है, ये एक्स है, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, और एंगल फाइव जो है ये हमारा एक सौ पचास डिग्री का है, तो एंगल वन बताना है कितने डिग्री का होगा, ठीक है। तो देखिए एंगल फाइव और एंगल फोर हमारा लीनियर पेयर है एक सौ अस्सी डिग्री का, ठीक है, सीधी लाइन पे बन रहे हैं, तो एंगल पाँच जो है एक सौ पचास है, तो हमारा एंगल फोर जो है वो कितना आ जाएगा, वन एट्टी से माइनस कर देंगे तो यह आया हमारा तीस डिग्री, ठीक है। तो ये भी तीस हो गया, ये भी तीस हो गया और ये भी तीस डिग्री हो गया, ठीक है। अब ऊपर का भी ये लीनियर पेयर बन रहा है, वन टू और थ्री मिलाकर, एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री मिलाकर वन एट्टी बन रहा है, ठीक है। तो एंगल वन तो हमें निकालना है, टू जो है वो तीस है, थ्री भी तीस है और ये एक सौ अस्सी है, तो एंगल वन जो है कितना आएगा, वन एट्टी माइनस सिक्सटी, तो एंगल वन आ गया हमारा one twenty degree. Option number अगला क्वेश्चन है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो ये मई 2012 में पूछा गया था, तो हमें दे रखा है bracket two minus three bracket two minus three minus one power है और होल पावर भी माइनस वन है। सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो टू सेम रहेगा, थ्री सेम रहेगा, ये होगा माइनस वन की पावर माइनस वन, ठीक है, और पावर हमारी माइनस वन। अब माइनस वन की पावर माइनस वन करेंगे तो ये तो हमारा माइनस वन ही आएगा, तो two minus three into minus one हो गया, पावर है माइनस वन, तो टू माइनस तीन को माइनस वन से करेंगे तो प्लस का तीन आ गया और पावर माइनस वन, तो फाइव की पावर माइनस वन। अब माइ हमारे पास ए की पावर अगर माइनस एन है तो ये हो जाएगा वन अपॉन में ए की पावर एन हो जाता है, तो वन अपॉन में फाइव की पावर वन हो गया, जो कि वन बाय फाइव इसका करेक्ट आंसर है। ये थे 2012 में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.